समुद्र शास्त्र में तिल का आपके अंगों पर मौजूद होने का मतलब बताते हुए कई शुभ तिलों का उल्लेख किया गया है, जिनमें यह दस स्थान ऐसे हैं जहां तिल होने का साफ मतलब है कि आपको धन की कमी कभी नहीं रहेगी। देखिए आपके अंगों पर तिल है क्या? एक, नाभि पर तिल। समुद्र शास्त्र में पेट पर मौजूद तिल को शुभ नहीं माना जाता है। यह व्यक्ति के दुर्भाग्य का सूचक माना जाता है। ऐसे व्यक्ति भोजन का शौकीन होता है, लेकिन तिल अगर नाभि के आसपास हो तब व्यक्ति को धन समृद्धि की प्राप्ति होती है। दो, पीठ पर तिल। पीठ पर मौजूद तिल व्यक्ति के रोमांटिक होने के साथ ही धनवान होने का सूचक होता है। ऐसा व्यक्ति खूब कमाता है और खूब खर्चा करता है। तीन, पैर के अंगूठे पर तिल। पैर के अंगूठे पर तिल होने का मतलब है कि आप समाज में प्रतिष्ठित और संपन्न व्यक्ति होंगे। चार, तर्जनी अंगुली पर तिल। जिस व्यक्ति की तर्जनी उंगली पर तिल होता है वे धनवान तो होता है लेकिन शत्रुओं से परेशान रहता है। पांच, नाभि के नीचे तिल। जिस व्यक्ति के नाभि के थोड़ा नीचे तिल होता है उसे धन की कमी कभी नहीं रहती है। छह, भौं के मध्य में तिल। भौं के मध्य में खाली स्थान के बीच में तिल का होना बहुत ही शुभ माना गया है। यह दाम्पत्य जीवन के अलावा धन धान्य के लिए भी बढ़िया माना गया है। सात, नाक के दाईं ओर तिल। जिनके नाक के दाईं ओर तिल होता है उन्हें कम मेहनत में ही धन का लाभ मिलता रहता है। यह भाग्यशाली होते हैं। आठ, ठोड़ी पर तिल। जिस व्यक्ति के ठोड़ी पर तिल होता है उन्हें कभी धन का अभाव नहीं रहता क्योंकि इनकी आय का साधन हमेशा बना रहता है। नौ, अनामिका उंगली के मध्य में तिल। अनामिका उंगली के मध्य में तिल व्यक्ति को धनवान और यशस्वी बनाता है। दस, सबसे छोटी उंगली पर तिल। सबसे छोटी उंगली यानी कनिष्ठिका पर तिल होने पर व्यक्ति संपत्तिशाली तो होता है लेकिन जीवन पर परेशानी और अशांति बनी रहती है।